हेलो स्टेट्स वेल्कम बैक टू एले टूटर्स चली इस थर्ड वीडियो में हम 1.1 पूरी तरह कंप्लेट करने वाले हैं और इसके अंदर हम देखने वाले हैं दो कोशन एक तो यह जो कंप्लीट दा फॉलिंग एक्टिविटी है जो कोशन बर वन था और जो हम फर्स्ट मे बच रहता है 7 और 8 यह करेंगे और इसके लिए हमने अलग वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि यह जो दो कोशन है यह टोटली डिफरेंट है यह 6 कोशन से बिलकूल अलग है हमने यह 6 कोशन के 2 मेतेड देखे थे पर इसका खुद का एक मेतेड है तो इसको पहचानने का जो तरीक है वो यह है कि जिसे यह 99 और 101 है तो यह उल्टा रहेगा 101 और 99 उसी तरह देखे यह 49 57 है तो यह 57 49 रहेगा यह जो यह जो नंबर है इसकी बात नहीं हो रही है जो X और Y का जो कोशन है उसमें यह reverse चीज होता है अपोजिट होता है तो देखे फिर से 99 101 101 99 49 57 57 49 तो यह दो सम्सम को इस वीडियो में करना है और जो एक्टिविटी मैंने बोला वो तो चले हम शुरू करते हैं पहले एक्टिविटी से शुरू करते हैं तो चले देखे जो मेतड़ वही रहेगा फर्स्ट वाला मेतड़ जो था देखे नेमिंग एक्वेशन एक्वेशन इसको equation number 2 दिया है, इस तरीके से ही equation को लिखना important भी होता है, लेकिन roman number small में भी लिखेंगे तो भी कोई बात नहीं है, और यहां पर correction है कि textbook में plus sign है, पर यहां पर minus sign रहेगा, तो यहां पर कर लिजिए, तो दोनों का equation मतलब यह हो गया, क्या बोलते है, naming हो गया है, उसके बा करना पड़ता है, तो इनका coefficient सेम था, पर इनका sign जो है, वो different है, तो different sign है, तो आपको add करना पड़ेगा, और इसलिए यहां पर दिखे लिखा कि let's add equation 1 and 2, तो adding के लिए दोनों को लिख दिया है, अब जब add करेंगे तो add ही नहीं होता है, add करिए आप या subtract करिए, आपको follow कर sign के हिसाब से, तो इसका sign plus है, और हमने add कि यह plus को थोड़ा सा नहीं ची लिखना चाहिए था, चलता है कोई बात नहीं, तो plus और plus plus होता है, तो 5 plus 2, 7x होएगा तो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा 7x, फिर यहां पर अगर आप चलते हो, तो plus 3y और minus 3y, plus or minus minus होएगा, 3y, 3y cancel हो जाएगा, तो यह पूरी तरह चला जाएगा, और यहां पर अगर आप आते हो, तो 9 plus 12, क्योंकि दोनों भी plus plus में, तो 9 को और 12 को आप प्लस को रोगे, तो आपको मिल जाएगा 21, तो यहां पर 21 लिखना है, तो देखे, 7x, जी सोरी, x नहीं आएगा, यहां पर सि देखे, तो यहां पर 21 रह जाएगा, यह वाला और फिर यह जब 7 जाएगा, यहां पर वो डिवाइड हो जाएगा, फिर हमको x का वैल्य मिलेगा, 7x7, 7, 3, 20, 1, आप कैंसल कर सकते हो, 7x7, 7x7, 7, 3,21, तो आपको x का वैल जाएगा 3, तो यहां पर लिखे 3, तो एक बार इ लेकिन x नहीं लिखा है इंटू x के प्लेस पर आजाएगा 3 और फिर आगे का सब से में प्लस 3y विच इक्वल टू 9 फिर यहां पर क्या स्टेप है कि यह 5 इंटू 3 यहां पर नहीं दिखा दे रहा है यहां पर equal कि इस तरफ 3y दिख रहे है और यहां पर equal यह है इक्वल किस तरफ 3y दिखने का मतलब है कि यह चीज़ नहीं दिख रहे है तो यह चीज़ वहां पर चला गया होगा तो 5 3s 15 है प्लस 15 जब वहां पर जाएगा तो 9 के साथ माइनस 15 हो जाएगा तो इसलिए यहां पर माइनस लिखा है और घे यह 3y यहां पर है यह equal का साइन यहां पर है यह 9 यहां पर है और यह झोप्लस 15 है जब वहां पर जाएगा तो वहांनस 15 हो गया जिसमें से यह जो माइनस है वह यहां पर है तो यहां पर आजाएगा 15 फिर अब 9 में से 15 माइनस करेंगे, small number में से big number माइनस करेंगे, तो आपको negative मिलेगा, तो आपको मिल जाएगा minus 6, और फिर y का value चाहिए, तो 3 को हटाना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर सिर्फ y लिखा है, तो यह 3 हटाने का है, तो 3 जब यहां पर आगा तो डिवाद हो जाए जाएगा, x, y, solution is x, y, which is equal to x के प्लेस पे 3 आजाएगा, और y के प्लेस पे minus 2 आजाएगा, तो इस तरीके से solve करते हैं, तो चलते हैं, question number 1, जो हमारा activity पाके था, वो finish होता है, चलते है, question number 2 के जो बाकी question उसको finish करते है, तो चलते है, question number 7 करते है, most important, 7 और 8 वारा question, जिसको म आपको दोनों equation जो आपको मिलेगा naming करने के बाद, दोनों को add भी करना है, दोनों को subtract भी करना है, यह, आपको दोनों चीज करना ही है, दोनों equation को add भी करिए, दोनों equation को आप सब्ट्रैक भी करिए, आपको एक नया equation मिलेगा, उस नय equation को फिर से आपको add करना है, जो 3rd और 4 उत्र रहेगा तो उसके बाद फिर आपको पहले जो method है वही करना है तो चलिए naming करते हैं पहले तो यहाँ पर हम लिखते हैं 99x plus 101y which is equal to 499 और यह हो जाएगा आपका equation number 1 और दूसरा है 101x plus 99y which is equal to 501 यह हो जाएगा आपका equation number 2 तो दिखे naming के बाद आपको add ही करना है और आपको subtract ही करना है तो चलिए add करते हैं दोन equation को और लिखते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर लिखे adding 1 and 2 दोन equation को add करेंगे तो फिर से same लिखना पड़ेगा और add करना पड़ेगा तो adding करने देम आपको कोई भी equation कहीं पर लिख सकते हो लेकिन subtract में आपको याद रखना है तो चलिए इसको add करते हैं तो चलिए line drop करते हैं और add करते हैं तो कहीं पर भी negative sign दिख नहीं रहा तो सब जागे पर add ही करना है तो 101 और 99 को अगर आप add करते हो तो आपको मिल जाएगा 200 x और plus यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा 200 y which is equal to 499 और 501 यहाँ पर गरें हो तो यह 500 हो जाएगा तो x plus y which is equal to 1000 और यह 200 यहाँ पर तो divide हो जाएगा दोनों 0 cancel होता है फिर 10 है यहाँ पर 2 है तो 2 1s are 2, 2 5s are 10 और फिर हम यहाँ पर लिखेंगे therefore x plus y which is equal to 5 और यह होगा आपका equation number 3 तो subtracting में आपको एक equation, sorry adding में आपको एक equation मिला है अब एक equation आपको मिलेगा subtracting में जिसको आप equation number 4 करोगे और फिर उसी equation को आपको दोनों को add करना है तो चली subtracting करेंगे लेकिन हाँ subtracting के time आपको याद रखना है जो starting का number जो greater ही उपर रहेगा तो from 2 लिखेंगे subtracting 1 from 2 तो चल प्लस 99y which is equal to 501 यह उपर रहेगा और इसको नीचे लिखना है तो 99x plus 101y which is equal to 499 और आपको पता है कि हमको अगर subtracting करना है तो line draw करने के बाद sign को change करना पड़ेगा तो चलिए तो चलिए line draw किया और यह plus है तो इसका sign minus हो जाएगा यह भी plus है minus हो जाएगा यह भी plus है minus हो जा तो 2x बचेगा तो यहाँ पर आजाएगा 2x फिर minus और plus minus होता है तो 101 में से 99 minus करेंगे तो 2y आजाएगा और since इस बार यह greater number है तो यहाँ पर आएगा minus और फिर यह plus है यह minus है plus और minus होता है तो 501 में से 499 minus करेंगे तो आपको फिर से यहाँ पर मिलेगा 2 और since यह greater है तो plus म मिलेगा तो यहां पर अगर 2 देख रहे हैं तो 2 कॉमन है तो अगर आप 2 को कॉमन लेते हो तो x-y which is equal to 2 होता है therefore x-y same रहेगा और यह 2 जब वहां पर जाएगा तो इसके साथ divided हो जाएगा तो 2 upon 2, 2, 2 cancel हो जाएगा 1 हो जाएगा therefore x-y which is equal to 1 यह बन जाएगा आपके लिए equation number 4 और एक चीज़ याद रखिए कि एक चीज़ अगर आपको x-y मिला है तो दूसरा आपको x-y मिलेगा और दूसरा है यह मत सूची कि adding में आपको plus मिलेगा और subtracting में आपको minus मिलेगा adding में आपको minus मिल सकता है subtracting में आपको plus मिल सकता है लेकिन एक बर अगर minus मिलेगा तो दूसरा वाला minus फिर से नहीं मिलेगा वो plus ही मिलेगा तो देखे हमारे पास equation 3 और equation 4 आगया है तो हमने 3 step पूरा कर लिए अब आपको यह दोन equation को add करना है किसको 3 और 4 को तो चलिए यह काम करते है तो चलिए लिखते है adding 3 and 4 तो यहाँ पे space नहीं तो चलिए यहाँ पे add करते हैं और 3 है हमारे लिए x plus y तो यहाँ पे लिखते है x plus y which is equal to 5 और 4 जो है वो यह है तो लिखते है x minus y which is equal to 1 और फिर यहाँ पे line draw करते हैं तो चलिए अब add करना है तो sign के साब से ही करना पड़ेगा तो plus x plus x plus 2x हो जाएगा plus y और minus y cancel हो जाएगा और 5 plus 1 6 हो जाएगा therefore अगर x का value चाहिए तो यह 2 को वहाँ पे भीजना पड़ेगा तो 6 divided by 2 जाएगा 2 तो 3 जाएगा 2 तो 3 जाएगा 6 का जो value है वो substitute करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कि substituting x equals to 3 in equation 3 तो यहाँ पे x के place पे आपको लिखना है यह 3 तो यह 3 बन जाएगा तो यहाँ पे लिखा जाएगा 3 plus और y which is equal to 5 उसके बाद y का value चाहिए तो y which is equal to यह plus 3 जब वहाँ पे जाएगा तो 5 minus 3 हो जाएगा therefore y का जो value है आपको मिल जाएगा 5 minus 3 2 मिल जाएगा फिर आप इसको box में लिख लीजिए तो चलिए y को box में put कर दिया तो x का value भी आपके पास मिल चुका है y का value मिल चुका है वही आपको find out भी करना था तो last में हमारा जो last step बसते है solution का तो वो लिख देंगे कि x, y is equal to 3, 2 is the solution तो चली question number 7 भी finish होता है same question number 8 भी है strength तो चली question number 8 कर लेते हैं तो चली 8 question में भी सबसे पहले naming करेंगे तो यहां पर लिखते है 49 x minus 57 y which is equal to 172 यह हो जाएगा equation number 1 और फिर second लिखते है 57 x minus 49 y which is equal to 252 यह हो जाएगा equation number 2 और फिर आपको पता है कि second step है कि दोनों को add करना है third step है कि दोनों को subtract करना है तो चली adding करते हैं और यहां पर लिखते है adding 1 and 2 तो चली फिर से लिखना पड़ेगा तो फिर से लिखते है 49 x minus 57 y which is equal to 172 और 57 x minus 49 y which is equal to 252 तो चली इसको add करते हैं तो चली एक लाइन टो किया और adding करना है मतलब adding करना नहीं है मतलब sign के साब से solve करना है तो plus और plus प्लस ही करना पड़ेगा minus और minus फिर भी plus करना पड़ेगा plus और plus फिर भी plus करना पड़ेगा तो चली प्लस ही करेंगे 424 हो रहा है फिर आपको क्या करना है कि 106 दोनों जुटे पर दिख रहा है तो 106 को आपको common लेना है, यहां पर बचएगा x, यहां पर बचएगा minus, यहां पर बचएगा y और यहां पर हो जारा है 424, फिर x-y जो है वो as it is यहां पर रहेगा, और यहां पर 424 के साथ 106 जो है 4 से multiply करते हो दीखे 106 को अगर आप 4 से multiply करते हो तो 4 6 है 24, 4 2 2 आ जाएगा 4 वंज़ा 4, 4 24 आ रहा है तो 106 वंज़ा 106 और 106 4 आपको मिल जाएगा 4 24 तो इसका मतलब है कि जो हमको equation चीए था थर्ड वाला वो मिल गया x-y which is equal to 4 और यह हो जाएगा आपका equation number 3 तो देखे इस बार adding करेंट है minus मिला है तो अगर adding मिला है तो subtracting में आपको plus मिलेगा तो चलिए subtracting करते हैं लेकिना subtracting में आपको याद रखना है कि greater number को उपर रखना है इसको उपर रखना है इसको नीचे है 42 और इसको नीचे लिखना पड़ेगा 49x minus 57y which is equal to 172 और since हम subtract कर रहे हैं तो हमारा जो नीचे जो equation उसके सारे terms के जो sign है वो change हो जाएंगे तो चली वो करते हैं तो चली एक line draw कर लिया अट यहां पर minus हाजाएगा इसका sign minus है तो ब Whew प्लस है तो आपको magnitude 10 i kis 7 मरेंस को है तो दो आपको 8x यहां पर यहीकश प्लस ओ स des markets और हमारा स साथ कर दो ह्कृष्टवाई एक तो यहां प्लस और मैनस मैनस हुएगा तो 252 मिश्श करना सा 172 तो टो ओने प्को जेरो मिल जाएगा 15 में साफ 7 माइनस करें गे तो आपको मिल जाएगा आपको 8 मिल जाएगा यहां पर 8 लिख देंगे तो यह जाएगा 80 अब दोनों में देखेंगे तो 8 कॉमन है तो आपको 8 बाहर निकारला है यहां पर आज blending ऑ सबना को तो 80 फिर आपको 8 वहां भीजना है तो therefore x plus y which is equal to 80 divided by 8 8 बन जा 8 8 बन जा 8 या 8 टेंज आ 80 समझे therefore आपको x plus y जो है वो आपको 10 मिला जो आपके लिए equation number 4 हो जाएगा तो हमार पास यहां तक आ गया अब हमको क्या करना है दोनों equation को मतलब equation number 3 को और 4 को add करना है तो चलिए वो करते हैं तो चलिए लिखते हैं adding 3 and 4 तो 3 को और 4 को add करते हैं तो यहां पर लिखते हैं x minus y which is equal to 4 त्री वाला और 4 लिखते हैं x plus y which is equal to 10 और फिर इसको add करते हैं तो चलिए x plus x अगर दिखेंगे तो 2x हो जाएगा और minus और plus minus हो जाएगा तो यह cancel हो जाएगा और 4 plus 10 अगर आप देखते हो तो 14 हो जाएगा तो therefore x को यहां पर रखते हैं 2 को यहां पर भेजेंगे तो 14 डिवाइड बाइ 2 हो जाएगा तो चलिए हम equation number 4 में हम क्या करते हैं x का अवले substitute करते हैं यहां पर क्योंकि 4 देखें simple है plus है अईससे नहीं कि आप इसमें substitute करेंगे तो चलिए इसमें substitute कर लेते हैं equation number 3 में 4 में तो simple है इसमें भी substitute कर सकते हैं यह थोड़ा सा calculation जादा हो जाएगा 4 और 3 में आपको यह थोड़ा सा अगर difficult लगते है तो भी कोई problem नहीं हम इसमें substitute करते हैं तो यहां पर लिखते हैं कि substituting x equals to 7 in equation number 3 तो यहां पर आ जाएगा x के place पर 7 आ जाएगा तो यहां पर लिखते हैं 7 फिर minus y which is equal to 4 therefore यहां पर देखें negative y बचेगा यह आपको याद रखना है फिर यह 4 है plus 7 जब वहां पर जाएगा तो minus 7 हो जाएगा therefore minus y which is equal to minus 3 हो जाएगा दोनों minus cancel हो जाएगा तो हम directly बोल सकते हैं therefore y which is equal to 3 दोनों minus cancel हो जाएगा तो y का value 3 मेला है इसको box में put करते हैं और solution लिखते हैं तो चलिए y का value put किया box में और फिर जो हमको value मिल गया 7 और 3 वो हम last में आप लिख देते हैं कि x, y is equal to 7, 3 is the solution तो चलिए finally 1.1 यहां पर finish होता है 10th channel में आपको especially हमेशा एक चीज आपको बताऊंगा कि आपको practice एक बार नहीं करना है आपको कुछ time के बाद रुक के फिर से practice करना है क्योंकि आपको 10th के portion को बहुत चलिए आपको एक वीडियो बनाऊंगा इसके लिए guide ले दूँगा चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंकियो वेरी मच लाइक करी प्लीज स्टुदेंट्स